अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, टॉपिक है ना Protostomes And Deuterostomes में क्या फ़र्क है, जो कि बहुत आसान और सिंपल सा टॉपिक है। ऐसे एनिमल्स जिसके ब्लास्टोपोर से माउथ बने और जो एनस है वो फॉर्म्ड होती है सेपरेट ओपनिंग से, आप ऐसे जानदार को Protostomes कहते हैं। और वो एनिमल्स का ग्रुप जिसके ब्लास्टोपोर से एनस बनती है और माउथ बनता है, फॉर्म्ड होता है सेपरेट ओपनिंग से, आप इसको Deuterostomes का नाम देते हैं। इस Protostomes को अगर देखा जाए ये किन किन फाइलम के अंदर आते हैं, जैसे प्लेटीहेलमिन्थीस Protostomes है, नीमाटोडा Protostomes है, मोलस्का और एनालिडा और आर्थ्रोपोडा, ये कुछ और भी अदर्स हैं जो क्या है Protostomes है। Deuterostomes जो कि इकानोडर्मेटा, हेमिकोडेटा, कोडेटा और जो बाकी कुछ और हैं ये Deuterostomes कहलाते हैं। जो Protostomes है डेवलपमेंट के लिहाज से इनके पास स्पाइरल क्लीवेज होती है, जो माइटोटिक डिवीजन है स्पाइरल क्लीवेज होती है, और यहाँ पे जो माइटोटिक डिवीजन है वो रेडियल क्लीवेज है। इनके पास जो स्पिंडल फाइबर है जिसको माइटोटिक स्पिंडल का नाम दिया जाता है, ये ओब्लिकली बनते हैं एक्सिस ऑफ द जाइगोट के लिहाज से। इनके पास अगर माइटोटिक स्पिंडल की बात की जाए तो ये परपेंडिकुलर बनते हैं to the axis of the zygote के लिहाज से। इनके पास जो क्लीवेज है वो पता होता है किस तरह की क्लीवेज होगी, कितने सेल बनेंगे, ये डिटर्मिनेट होता है। और इनके पास जो क्लीवेज होती है, सेल की जो डिवीजन होती है वो नहीं पता होता, ये इनडिटर्मिनेट है। यहाँ पर अगर फेट ऑफ सेल देखा जाए, जो सेल की किस्मत है, कौन सा सेल कौन सा ऑर्गन बनाएगा, कौन सा सेल कौन सा टिश्यू बनाएगा, जो फेट ऑफ सेल है ये स्टैब्लिश होता है वेरी अर्ली इन डेवलपमेंट। जो डेवलपमेंट के लिहाज से वेरी अर्ली पता चल जाता है सेल को कि इसने आगे जाके क्या बनना है। जबकि Deuterostomes के अंदर जो फेट ऑफ सेल है ये स्टैब्लिश होता है लेट इन डेवलपमेंट। जैसे डेवलपमेंट मुकम्मल हो जाती है एंड पे जाके पता लगता है कि सेल किस पार्ट का, किस ऑर्गन का पार्ट बनेगा, किस टिश्यू का पार्ट बनेगा। तो जो फेट ऑफ सेल इसका वो लेट है और इसका फेट ऑफ सेल क्या है, बड़ा अर्ली होता है। Protostomes की बात की जाए, अगर इनके जो जाइगोट के डिवीजन के दौरान जो सेल्स है अगर वो सेपरेट हो जाए एम्ब्रियो के, तो वो सेल्स नहीं बना सकते एक मुकम्मल जानदार। मगर ड्यूटेरोस्टोम के अंदर अगर देखा जाए जो एम्ब्रियो के सेल्स हैं अगर वो सेपरेट हो जाएं तो जितने सेल्स सेपरेट होंगे वो मुकम्मल जानदार बनाने की खासियत रखते हैं। ये ड्यूटेरोस्टोम के अंदर खासियत है। जो Protostomes है इनके दौरान जो लार्वा बनता है वो टॉप शेप्ड होता है, जिसको ट्रोकोफोर लार्वा का नाम दिया जाता है। और जो Deuterostomes है इनका जो लार्वा होता है वो किडनी बीन शेप्ड होता है, जिसको डाईप्लूरुला लार्वा का नाम दिया जाता है।